पनीर का नाम सुनता ही आंखों के सामने सफेद सफेद पनीर और उससे बनने वाले वियंजन घूमने लगते हैं हेलो एवरिवन एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का होमी लोपीपर और आज हम अपनी किचन में बनाएंगे पनीर मसाला वो भी धाबा स्टाइब तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना जब भी धाबे की कोई सबजी खाते हैं उसका कलर देखकर ही मुँ में पानी आ जाता है तो चुंकि आज हम धाबा स्टाइल पनीर मसाला बना रहे हैं तो उसके लिए हम सबसे पहले पनीर को करेंगे मैरीनेट इसके लिए एक बड़े बावल में लेंगे पनीर मैंने 500 ग्राम पनीर लिया है और इसे बड़े बड़े पीसिज में कट कर लिया है अब इसमें डालेंगे 140 गरम मसाला 140 पून हल्दी पाउडर 140 पून कसूरी मित्थी जिसे हाथों से इस तरह क्रश करते हुए डालेंगे इसके अलावे इसमें डालेंगे 140 पून सफेद नमक 1 टी स्पून देगी मिर्च देगी मिर्च से इसका जो कलर है वो बहुत ज़्यादा अच्छा आएगा और इसके साथ इसमें डालेंगे 1 टेबल स्पून वेजिटेबल ओयल और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे पनीर को मसालों के साथ अच्छे से मिक्स कर दिया है अब इसे एक साइड में रख देंगे जब तक पनीर मेरिनेट होता है तब तक हम बना लेते हैं इसका मसाला इसे बनाने के लिए एक कडाई गैस पर रख के गरम करेंगे और इसमें डालेंगे 2 टेबल स्पून देसी घी क्योंकि जो सबजी है वो देसी घी में ही ज़्यादा टेस्टी बनती है घी को अच्छे से गरम कर लेंगे घी है वो अच्छे से गरम हो चुका है अब इसमें डालेंगे वन टीस्पून शाही जीरा जीरा है वो क्रैकल हो चुका है अब इसमें डालेंगे खड़े मसाले एक बड़ी लाइची जिसे थोड़ा क्रेश कर लिया है तीन चार लॉंग चार से पांच काली मिर्ची एक तेज पत्ता धाबा स्टाइल लुक देने के लिए इसमें डालेंगे दो लाल मिर्ची इसे थोड़ा भून लेंगे अब इसमें डालेंगे वन टेबल स्पून गार्लिक पेस्ट वन टेबल स्पून हरी मिर्ची और वन टेबल स्पून जिंजर पेस्ट और इसे अच्छे से भूनेंगे और यह नीचे चिपक कर जले नहीं इसलिए इसमें डालेंगे 1 टेबल स्पूल गरम पान इसमें डालेंगे एक बड़ा प्यास बारीक चॉप किया हुआ और इसे भी अच्छे से भून लेंगे जब तक प्यास भूनता है हम अपने ड्राई मसाले डालने के लिए त्यार करेंगे उसके लिए एक बाउल में लेंगे 1 टीजपून वेजिटेबल ओयल जिसमें डालेंगे 1 टीजपून हलदी पाउडर गरम मसाला हाफ टीजपून धनिया पाउडर एंड जीरा पाउडर वन टीीजपून साल्त या सबजी के टेस्ट के अकॉर्डि वन एंड हाफ टीजपून देगी मिर्च पाउडर जो सबजी को बहुत अच्छा सा कलर देगा इसके साथ याड़ करेंगे 1.5 टी स्पून कसूरी मेति जिसे हाथों से क्रश कर लिया है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसके साथ इसमें डालेंगे 1 टेबल स्पून गरम पानी और इसका एक अच्छा सा मिक्स्चर बना लेंगे सभी ड्राई मसालों का मिक्स्चर हमने तयार कर लिया है अब इसे एड़ करेंगे भूने हुए प्याज के अंदर देखिए प्याज अच्छे से भून चुका है अब इसमें ड्राई मसालों का मिक्स्चर अड़ कर देंगे और इसके साथ इड़ करेंगे वन टेबल स्पूल पानी और इसे अच्छे से दो मिनट भून लेंगे यह कितना बढ़िया कलर आ रहा है मसालों को प्याज के साथ दो से तीन मिनट भून लिया है अब इसमें आड़ करेंगे ग्रेट किया हुआ टमाटर टमाटर को मैंने ग्रेटर की बड़ी साइड से ग्रेट कर लिया है चार टमाटर का पल्प बनाया है अब इसे भी आड़ कर देंगे प्याज और मसालों के साथ और इसे भी दो से तीन मिनट तक अच्छे से भून लेंगे इसके साथ ही आड़ करेंगे इसमें रोस्ट किया हुआ बेसन ये टू टेबल स्पून है जो कि ग्रेवी को थिकनेस परदान करेगा और इसे भी इसके साथ ही भून लेंगे इसके साथ इसमें आड़ करेंगे आधा कप पानी और इसे चार से पांच मिनट तक धीमियाज पर पका लेंगे प्याज, अद्रक, लसन और हरी मिर्च के पेस्ट को हमने ड्राई मसालों और टमाटर थथा बेसन के साथ अच्छे से भून लिया है और देखी कितना बढ़िया कलर आया है अब कंसिस्टेंसी को सेट करने के लिए इसमें डालेंगे आधा कप पानी और साथ में आड़ करेंगे मेरिनेट किया हुआ पनीर मैंने 200 ग्राम पनीर लिया था आप कम ज्यादा भी अपनी आवश्यक्ता के अंसार ले सकते है इसके साथ इसमें आड़ करेंगे टू टेबल स्पून क्रीम क्रीम ना हो तो आप मलाई भी ले सकते हैं वोड़ा सा बरीक कटा हुआ हरा धनिया और इसे अच्छे से मिलाकर और ढ़क कर दो मिनट तक पका लेंगे इसे तैयार है ढबा स्टाई पनीर मसाला करेंगे इसकी प्लेटिंग प्लेटिंग करने के लिए हमने लिए एक छोटी सी कडाही और इसमें डालेंगे पनीर मसाला इसे गार्निश करेंगे कटे हुए हरा धनिया रोड़ी सी क्रीम टमाटर के छिलके से बनाए हुए रोज के साथ लीजिए तैयार है पनीर मसाला इसे सर्व करिए गर्मा गर्म नान कुल्चा या रोटी के साथ तो आपको कैसी लगी ये रेस्पी पसंद आए तो प्लीज इसे ट्राइ करें और मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन को जबूर दबा दें थेंक्यू